Hello everyone, welcome to SK tutorial. अगर आप लोग BCECE le examinations 2020-24 के लिए प्रिपरेशंस कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं तो आप लोग हमारे SK tutorial app को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके पेड बैच में ज्वाइन होकर के अच्छे से सिस्टमेटिक वे में प्रिपरेशंस कर सकते हैं, जहां पर आपको मिलेंगे complete video solutions, full coverage of syllabus, PDF notes, इसके बाद previous year question paper analysis videos के फॉर्मेट में आप सभी को मिलेंगे। इसके बाद जो और सभी इंस्टीट्यूट से डिफरेंट बनाती है SK tutorial चैनल को, इस पर आप सभी को मिलेंगे पर्सनल गाइडेंस भी। अगर किसी बच्चों को कोई भी तरह का डाउट रहता है, चाहे मैथमेटिक्स में हो, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में हो या फिर इंग्लिश में हो, आपको कंप्लीट गाइड किया जाएगा till the examinations BCECE le examinations के लिए। तो अगर आप लोग चाहते हैं बैच में ज्वाइन होने के लिए तो अभी डाउनलोड करिए SK tutorial ऐप को गूगल प्ले स्टोर से, या फिर admission_helpline_no पे कॉल कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारा डिटेल दिया गया है। तो चलिए आज के इस क्लास को शुरू करते हैं। इसमें हम लोग पढ़ेंगे इंग्लिश, जिसमें कि जो कि bcece le examinations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगर मैं SK tutorial कोचिंग के हिस्ट्री की बात करूं तो पिछले, अ, जो 5 से 6 साल से bcece le examinations के बच्चों को मैं प्रिपरेशंस करवा रहा हूं, और यानी कि कह सकते हैं 5 से 6 बैच ऑलरेडी यहां से पढ़ करके निकला है, ऑनलाइन बैच में, साथ ही साथ ऑफलाइन में बैच में भी। अब ऑफलाइन नाम सुनते ही बहुत सारे बच्चों के मन में क्वेश्चंस आ रहा होगा कि सर ऑफलाइन बैच कहां पर है, तो मैं आपके जानकारी के लिए जस्ट बता देता हूं कि ये ऑफलाइन इंस्टीट्यूट बिहार के पूर्णिया जिला में है। तो जो बच्चे पूर्णिया में हैं या फिर पूर्णिया के आसपास हैं वो लोग तो ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं, लेकिन जो दूर दूर दूसरे सब डिस्ट्रिक्ट से हैं वो लोग जनरली प्रेफर करते हैं ऑनलाइन बैच को। और मैं भी इंडिविजुअल अगर हमसे पूछिएगा पर्सनली कि सर बेस्ट कौन होगा, तो मैं कहूँगा ऑनलाइन सबसे बेस्ट है। आप घर में बैठ करके अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं, अपने क्लास, अपने रूटीन, अपने जो जब भी आप फ्री रहेंगे तब आप क्लास को अटेंड कर सकते हैं। तो बेस्ट रहता है ऑनलाइन ही, साथ ही साथ फी भी कम रहता है ऑनलाइन वाले कोर्सेज का, bcece le examinations का। ऑफलाइन का ऑलमोस्ट डबल फी रहता है। तो इस वजह से आप लोग जो है ऑनलाइन ज्वाइन होकर के अपना प्रिपरेशंस को जहां पर हैं वहां से शुरू कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस क्लास में हम लोग देखते हैं इंग्लिश के क्लास में एडवर्ब चैप्टर को, हर एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे बहुत ही बेसिक से, ताकि हर एक कॉन्सेप्ट आपका दूर हो सके। और इस एपिसोड के बाद हम लोग देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, यानी कि एडवर्ब से पिछले साल किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, उन सभी पर हम लोगों की नजर होगी। लेकिन पहले बेसिक कॉन्सेप्ट जब हम लोग समझ जाएंगे एडवर्ब से रिलेटेड, तब हम लोग जब क्वेश्चंस देखेंगे प्रीवियस ईयर का तो हमको सॉल्व करने में सहूलियत होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग एडवर्ब पढ़ने जा रहे हैं तो हम लोग देखेंगे स्क्रीन के ऊपर जो इंफॉर्मेशंस गिवन है यहाँ पे आपको एडवर्ब्स रिलेटेड। सबसे पहले बात करेंगे डेफिनेशंस के बारे में कि एडवर्ब होता क्या है, राइट right. तो एडवर्ब जो होता है वैसा वर्ड को कहते हैं, यानी कि सिंपल में कह सकते हैं words, words that modify verb, that modify, modify किसको, वर्ब को जो मॉडिफाई करे, ठीक है, मॉडिफाई वर्ब, ठीक है। इसके बाद एडवर्ब को, ठीक है, एडवर्ब या फिर एडजेक्टिव, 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 ठीक है, मॉडिफाई वर्ब को उसी को क्या कहते हैं, एडवर्ब, या फिर एडजेक्टिव को अगर मॉडिफाई करे कम, जिससे कि कंप्लीट सेंस मिले, कंप्लीट उसका मीनिंग निकले, for complete sense, in the complete sense, okay, या कंप्लीट सेंटेंस को करने के लिए। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं, इसमें कुछ एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं यहां पर नेक्स्ट स्लाइड में, पहला एग्जाम्पल में आप लोग ध्यान से समझने का कोशिश करिएगा। He runs, he runs fast, he runs fast. अब यहां पर आपको बताना है कि कौन वर्ब है और कौन एडवर्ब है। तो यहां पर रन्स जो है ये क्या है, हम लोगों के लिए वर्ब है, राइट। और कैसे वो दौड़ रहा है, फास्ट दौड़ रहा है। तो फास्ट जो है यहाँ पर क्या है, ये हम लोगों के लिए एडवर्ब है। क्या है, एडवर्ब है। उसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल से समझने का प्रयास हम लोग कर सकते हैं। Please help me, please, please help me. अब इसमें क्या क्या है, जो यहाँ पर प्लीज वर्ड आया हुआ है, ये प्लीज वर्ड जो है ये है एडवर्ब। क्या है, एडवर्ब। एडवर्ब को एडीवी शॉर्टकट में मैं लिख देता हूं। और अगर तीसरा एग्जाम्पल को देखें तो जैसे कि रहता है ना, sure, sure I will come, I will, I will come, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो सेंटेंस है इसमें वर्ब और एडवर्ब कौन है, पहचानिए पहले। तो श्योर जो है यहाँ पर क्या है, एडवर्ब है। क्या है, एडवर्ब है। और यहाँ पर I will come जो है ये क्या है, वर्ब है। मतलब will come जो है, कम जो है वो क्या है, वर्ब है। समझ में आ गया यहाँ पर। जैसे कि यहाँ पर कुछ वर्ड्स में भी मैं दूंगा, गलत सेंटेंस दूंगा, उसको आपको सही करने होंगे। जैसे कि फोर्थ नंबर और एग्जांपल लेकर के हम लोग समझते हैं कि he runs very fast, he runs, he runs very fast. अब यहाँ पर आपको बताना है कि कौन वर्ब है, कौन एडवर्ब है, कौन एडजेक्टिव है, राइट। तो यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि रन्स जो है, रन जो कर रहा है वो कैसा है, वो कहेंगे आप लोग सर रन्स तो ये वर्ब है, राइट, ठीक है, वर्ब है। वेरी क्या है, वेरी जो है ये एडजेक्टिव है। क्या है, एडजेक्टिव है।
एडजेक्टिव है। और फास्ट जो है वो क्या है? फास्ट जो है वो एडवर्ब है। तो इस सेंटेंस में आपको क्या मिला? एडवर्ब भी मिला, वर्ब भी मिला और एडजेक्टिव मिला। अब एक सेंटेंस में देता हूं और उसको आप लोग बताएंगे कि वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है। एग्जाम में कुछ इस तरह से ही सेंटेंस आते हैं, जैसे कि she behaved, she behaved friendly, F R I E N D L Y, friendly या friendlily, F R I E N D L I L Y, friendlily. अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें कौन सा सही है, तो आप लोग मैक्सिमम लोग कहेंगे कि सर पहला वाला जो फ्रेंडली है वो क्या है, सही है। इस दोनों में से कौन सही है अगर मैं पूछूं तो देखिए वर्ब कौन है, वर्ब है यहाँ पर बिहेव्ड। वर्ब कौन है? बिहेव्ड। इसी को क्या कहते हैं? वर्ब है यहाँ पर। तो वर्ब के यहाँ पर जो है बेसिकली एडवर्ब, तो वर्ब के बाद क्या आएगा? एडवर्ब आएगा। तो एडवर्ब का क्या पहचान है कि वो मॉडिफाई करता है किसको? बेसिकली एडजेक्टिव को, है ना। तो एडजेक्टिव फ्रेंडली क्या है? एडजेक्टिव है, उसको मॉडिफाई करेगा तो क्या बनेगा? वर्ब बनेगा। तो इसका ये फ्रेंडली जो है ये गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंडली एडवर्ब यहाँ पर गलत है। ये वाला एडवर्ब जो होगा फ्रेंडलीली जो होगा ये राइट होगा। ठीक है, क्लियरली समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर और भी हम लोग कुछ सेंटेंस लेकर के समझ सकते हैं, जैसे कि अगर मैं कहूँ कि she is very, is very beautiful, B E A U T I F U L, she is very beautiful. तो यहाँ पर वेरी जो है वो क्या है? वेरी, वेरी है एडवर्ब। क्या है? एडवर्ब। और ब्यूटीफुल जो है वो क्या है? ब्यूटीफुल यहाँ पर है एडजेक्टिव, यानी कि एडवर्ब के बाद क्या आता है? एडजेक्टिव। क्या आता है? एडजेक्टिव। क्लियर हो गया, राइट। और इज क्या है? यहाँ पर इज जो है ये वर्ब है। कौन सा वर्ब है? हेल्पिंग वर्ब है। समझ में आ गया। तो इस तरह से ये था बेसिक इंट्रोडक्शन एडवर्ब का। अब हम लोग टाइप्स ऑफ एडवर्ब समझते हैं। क्या होता है? अलग अलग टाइप्स होता है। तो टाइप्स ऑफ, टाइप्स ऑफ एडवर्ब आप लोग अपने अपने कॉपी में हेडिंग देंगे। टाइप्स ऑफ एडवर्ब में लिखेंगे आप लोग, पहला जो है वो एडवर्ब ऑफ टाइम। क्या होता है पहला नंबर में? Adverb, adverb of time, adverb of time. अब यहाँ पर इसको समझने का हम लोग प्रयास करते हैं एक एक करके सभी चीजों को। तो यहाँ पर इसमें जो होता है व्हेन आता है। क्या आता है? When. Words that replies when, मतलब एडवर्ब ऑफ टाइम किसे कहते हैं? Words that replies.
that replies when, मतलब वैसा वर्ड जो व्हेन का, का रिप्लाई दे उसी को क्या कहते हैं, एडवर्ब ऑफ टाइम कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लोग समझें तो यहाँ पर लिखते जैसे कि टुडे, क्या हो जाएगा टुडे, या फिर tomorrow, T O M O double R O W. इसके बाद यस्टरडे, राइट, इसके बाद टुमारो के बाद yesterday, now, then, right, now, then etcetera, now, then etcetera, इस तरह से आते रहेगा। जैसे कि यहाँ पर जब सेंटेंस बनेगा इस तरह के वर्ड से, एडवर्ब ऑफ टाइम जो होता है, तो कैसा सेंटेंस बनेगा, जैसे कि yesterday I met Mahesh, Y S T E R D A Y, yesterday I met Mahesh, I met Mahesh. तो यस्टरडे आई मेट महेश, यहाँ पर ये सेंटेंस क्या है, करेक्ट है। He will come tomorrow, he will come tomorrow, tomorrow. यहाँ पर यूज जो किया गया है एंड में सेंटेंस का यूज करते हैं आफ्टर द वर्ब या फिर ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये जो यूज किया गया है टुमारो जो आप देख रहे हैं, तो इसको कब यूज करते हैं, तो इसको यूज किए हैं हम सेंटेंस के लास्ट में वर्ब या फिर ऑब्जेक्ट के बाद। तो इसको पॉइंट बना करके एक लिख सकते हैं की पॉइंट्स के रूप में कि कब यूज करते हैं, तो लिख लीजिए it is used, it is used at the end of, at the end of the sentence, bracket में लिख लीजिएगा आफ्टर वर्ब या ऑब्जेक्ट। तो ये था एडवर्ब ऑफ टाइम। अगर मूव करें हम लोग दूसरा देखें टाइप, दूसरा टाइप में आता है सबसे बेस्ट एडवर्ब ऑफ मैनर। दूसरा जो आता है एडवर्ब का टाइप एडवर्ब ऑफ मैनर।
इसमें जो आंसर मिलता है वो हाउ का, किसका मिलता है? हाउ का, एडवर्ब ऑफ मैनर। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझिएगा तो स्मार्टली, तो ये क्या है? स्मार्टली, एक स्मार्टली क्या है? मैनर है। दूसरा nicely, N I C E L Y, nicely manner है। Bravely, B R A V E L Y, bravely क्या है? मैनर है। Slowly, S L O W L Y, slowly क्या है? मैनर है। या फिर fastly, F A S T L Y, fastly. Quietly, Q U I Q U I T E L Y, quietly, ठीक है। तो ये सभी जो वर्ड है ये सभी एडवर्ब ऑफ मैनर को रिप्रेजेंट करता है, राइट। तो इसको बेसिकली हम लोग एडवर्ब ऑफ जो मैनर है इसको हम लोग आम, अगर इसको सिंपल भाषा में समझने का प्रयास करें तो हम लोग यहाँ पर इसको लिख सकते हैं वर्ड्स that represents the, लिख लीजिए आप लोग अपनी कॉपी में, words that represent the manner of action, manner of action. तो जैसे कि इसका एग्जांपल से समझते हैं कि ही loudly, L A U D L Y, loudly screamed, S C R E A M E D, screamed मतलब होता है चिल्लाना, मतलब उसने जोर से चिल्लाया, ठीक है। दूसरा सेंटेंस लिखता हूं, L O U D L Y, loudly he screamed, he screamed, S C R E A M E D, screamed. और तीसरा है he screamed loudly, he screamed, S C R E A M E D, screamed loudly, L A U D L Y, loudly. कौन सा सही है? तीन सेंटेंस हमने लिखा है यहाँ पर, कौन सा सेंटेंस सही है वो आप लोग बताएंगे। तो प्यारे बच्चों जल्दी से बताएंगे, ही लाउडली स्क्रीम्ड सही है या लाउडली ही स्क्रीम्ड सही है या ही स्क्रीम्ड लाउडली सही है? तो इसका जो सही होगा ही लाउडली स्क्रीम्ड, ये क्या है? गलत है। और ये क्या है? लाउडली ही स्क्रीम्ड, ये भी गलत है। तो सही कौन है? ही स्क्रीम्ड लाउडली। अब ये कैसे समझे कि यही सही है वो गलत है? तो याद करिए अभी जस्ट हमने यहाँ पर पढ़ाया है कि ये जो आता है आफ्टर the verb या फिर ऑब्जेक्ट के बाद आता है। यहाँ पे रूल मैंने लिखा है एडवर्ब ऑफ टाइम के में के बाद जो मैंने यहाँ पर रूल्स को लिखा है तो ऑब्जेक्ट के बाद आता है या फिर वर्ब के बाद आता है, ठीक है। एडवर्ब ऑफ टाइम मैनर जो भी है, ठीक है। तो हाउ का आंसर क्या हो गया इसका, ये कब आता है? आफ्टर द ऑब्जेक्ट या फिर वर्ब के बाद आता है, ठीक है, इसीलिए लाउडली सही होगा।
वर्ब स्क्रीम्ड मतलब क्या होता है? चिल्लाना। तो चिल्लाई, कैसे चिल्लाई? लाउडली चिल्लाई। समझ में आ गया? इसीलिए ये सेंटेंस जो होगा वो सही हो जाएगा। तीसरा रूल समझते हैं, adverb of place. Adverb of place तीसरा एडवर्ब होता है। तो लिखेंगे अपने कॉपी में आप लोग adverb of place, adverb of place, P L A C E place. इसको हम लोग बोलते हैं वेयर। क्या बोलते हैं? Where, adverb of place. तो एवरीवेयर, इसमें क्या आता है? Everywhere, every everywhere comma somewhere, somewhere, here there, here there, nowhere. तो ये सभी जो वर्ड आएँगे वो आते हैं एडवर्ब ऑफ प्लेस में ही, राइट। अब इसको अगर डिफाइन करके लिखना हो तो कैसे लिखेंगे एडवर्ब ऑफ प्लेस को? सिंपल में डिफाइन करेंगे, words that represent place of action, words that represent represents the the place of action, place of action. वैसा वर्ड जो कि रिप्रेजेंट करेगा प्लेस ऑफ एक्शन को, उसे क्या कहेंगे? बेसिकली हम लोग कहेंगे एडवर्ब ऑफ प्लेस। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग समझते हैं, ठीक है, इसको कि everywhere, E V E R Y, everywhere I am searching for you, I am S E A R C H I N G searching for you, और somewhere he must be, somewhere he must be, और he must be somewhere.
इसमें बताना है कि कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा गलत है। तो देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पर अच्छे से समझना है आप सभी को कि everywhere I am searching for you, मतलब हर जगह मैं खोज रहा हूँ तुम्हारे लिए। इसका मतलब ये एक मीनिंगलेस वर्ड है, एक तरह से सेंटेंस है, तो ये गलत हो गया। समवेयर ही मस्ट बी, मतलब कहीं तो वो होना चाहिए, कहते ही मस्ट बी समवेयर, उन्हें कहीं मस्ट होना चाहिए। मतलब जो यहाँ पर सेंटेंस है ये गलत है। ये जो समवेयर वर्ड है, अगर यही समवेयर वर्ड यहाँ पर होता तो ये क्या हो जाता, सही हो जाता, लेकिन नहीं है तो क्या है, गलत है। तो ही मस्ट बी समवेयर, ये सेंटेंस क्या है, करेक्ट है। तो इस तरह से आपको सेंटेंस सब दिए हुए रहेंगे, उल्टा पुल्टा सेंटेंस जिसको कहते हैं करेक्ट और इनकरेक्ट करने के लिए आ जाता है, जो पाँच मार्क्स के जो आते हैं वहां पे आपको एडवर्ब से इस तरह से डायरेक्टली करेक्ट और इनकरेक्ट करने वाले क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, राइट। कुछ रूल्स लिख लेते हैं इसमें अब यहाँ पर, ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए। ये रूल्स मैंने बनाया है और ये रूल्स ताकि आप सभी को समझ में अच्छे से आ जाए, राइट। तो ये रूल्स क्या है देखिए, लिख लीजिए पहले पॉइंट में कि in a basic sentence, in a basic sentence the order of adverb is, the order of adverb is M plus P plus T। अब ये एम पी टी क्या है, ये M से है मैनर, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ M से है मैनर और P से है प्लेस और T से है टाइम। तो यानी कि जब बेसिक सेंटेंस रहेगा उसमें एडवर्ब का जो ऑर्डर रहेगा वो पहले लिखते हैं हम लोग किसको, मैनर को, इसके बाद हम लोग लिखेंगे प्लेस को, इसके बाद लिखेंगे टाइम को, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन करके देखते हैं ताकि अच्छे से समझ में आए कि क्या मैं समझाना चाह रहा हूँ। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे एक सेंटेंस लेते हैं, राइट। तो एक सेंटेंस है बहुत प्यारा सा कि she beautifully danced, C B E A U T I F U L double F U double L Y, beautifully danced, danced, एक सेंटेंस हो गया। दूसरा last night, last night, N I G H T night, on, on the stage, last night on the stage. अब सबसे पहले तो ये सेंटेंस जो है अच्छे से आइडेंटिफाई करिए कौन क्या है। तो ब्यूटीफुली डांस जो है ये क्या है, मैनर को रिप्रेजेंट कर रहा है कि वो बहुत अच्छे से नाची थी। तो ब्यूटीफुली डांस किसको रिप्रेजेंट करता है, मैनर को। और लास्ट नाइट क्या है, टाइम बता रहा है कि कब नाची थी वो, तो लास्ट नाइट को। और यहाँ पर कहाँ पर नाची थी, प्लेस क्या बता रहा है, the stage, on the stage, मतलब जो बता रहा है ये क्या है, प्लेस को बता रहा है। अब रूल क्या कहता है कि पहले मैनर लिखना है नंबर वन पे, दूसरा पे प्लेस होना चाहिए और तीसरा पे टाइम होना चाहिए। यहाँ पर क्या है, एम टी पी है, जबकि होना क्या था, एम पी टी। इसका सही आंसर क्या होगा कि she beautifully danced play danced on the stage last night, ये सही आंसर होगा इसका। ठीक है, तो एक बार मैं यहाँ पर सही लिख देता हूँ ताकि आप सभी को समझ में आ जाए क्या मैं कहना चाह रहा हूँ कि सी, यहाँ पर ये नेक्स्ट सेंटेंस था, she beautifully B E A U T I F U double L Y beautifully danced danced on the stage, on the stage at, on the stage at, on the stage last night, on the stage danced on the stage last night, N I G H T. ठीक है, तो यहाँ तक आपको उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। तो ये रूल को फॉलो करवाना है। जैसे एक और मैं एग्जांपल देता हूँ इसी टाइप से रिलेटेड, आप लोग बनाएंगे उसको बिना देखे, राइट। उम्मीद करते हैं आप लोग एडवर्ब को अब एंजॉय कर रहे होंगे, समझ में भी आ रहा होगा। एक सेंटेंस देते हैं जो कि इनकरेक्ट है, आपको उसको करेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है कि the driver, the driver swiftly, S W I F T L Y, swiftly turn the car, turn the car yesterday, Y E S T E R D A Y, yesterday on the track, on the track, right.
तो इसमें सबसे पहले जो है आपको ढूंढना है कौन मैनर है, कौन प्लेस है, कौन टाइम है। देखिए वो ड्राइवर जो है कार को बहुत स्विफ्टली, बहुत इजी वे में अच्छे से घुमाया। तो स्विफ्टली यहाँ पर क्या है, मैनर को रिप्रेजेंट करता है। कब घुमाया था, यस्टरडे को, यानी कि कल, तो टाइम हो गया यस्टरडे। और अगर ऑन द ट्रैक कहाँ पर, तो ऑन द ट्रैक, ट्रैक जो है ये क्या है, प्लेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, एम टी पी के बदले एम पी टी होता है ना, तो इसका सही स्ट्रक्चर आपको पता है। तो आप कहेंगे सर ये सेंटेंस सही है गलत है, तो कहेंगे सर ये सेंटेंस गलत है। तो सही सेंटेंस क्या होगा, the driver, the driver swiftly turn the car, turn the car on the track, on the track yesterday, yesterday. समझ में आया? तो इस तरह से सही सेंटेंस को बनाया जा सकता है। तो swiftly, the driver swiftly turn the car on the track yesterday. एक और दूसरा सा सेंटेंस लेते हैं ताकि और दूसरे वैरायटी का भी हो जाए। जैसे कि mister Sharma, mister Sharma went silently, silently there. Silently यहाँ पर क्या है, मैनर है, और देयर क्या है, प्लेस है, ठीक है। और ये वेंट क्या है, वर्ब है। अब ये था एडवर्ब का कुछ कॉन्सेप्ट। अब लास्ट में कुछ एक्सेप्शनल के रूल लिख लीजिए, जैसे कि, कि विथ द फॉलोइंग लिखा देता हूं मैं, with the following verbs of verbs of movement, the order of verb is the order of adverb is P plus place plus manner plus time, यानी कि PMT करके होगा इसमें। तो वो कौन-कौन से वर्ड्स हैं उसको लिख लीजिएगा, जैसे, और वो जो वर्ड्स हैं वर्ब हैं बेसिकली वो, तो वर्ब्स आर लिख करके लिख लीजिए डैश दे करके, जैसे कि go, come, reach, R E A C H reach, travel, T R A V E L travel, approach, A double P R O A C H approach, etcetera. ठीक है, यहाँ पर एक एग्जांपल लेकर के इसको समझ लेते हैं। जैसे कि क्वेश्चन रहेगा all the students, all the students entered silently, silently the class, the class. अगर मैं पूछूं कि ये क्या ये सेंटेंस सही है या गलत है, तो आप कहेंगे सर गलत है, क्योंकि आप लोग भी समझ गए हैं कौन सा रूल फॉलो होता है इसमें, P plus M plus T, यानी कि, um, place plus manner plus time. तो वही चीज़ को फॉलो करेंगे यहाँ पे राइट सेंटेंस में। All the students, all the students, students entered the classroom silently, entered the classroom silently.
राइट। तो ये होगा राइट आंसर इसका। तो ये था वर्ब, एडवर्ब से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। I hope आप सभी कोई समझ पाए होंगे अच्छे से। तो इतना सफिशियंट है एडवर्ब से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशंस के लिए। हालांकि पढ़ने के लिए और भी अनलिमिटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, लेकिन सभी कॉन्सेप्ट को खाली पढ़ करके मोटा-मोटा नोट्स बनाना उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, जितना इम्पोर्टेंट है कि इम्पोर्टेंट उतना ही है जितना पढ़ के आप लोग अच्छा मार्क्स ला सकें इस एग्जामिनेशंस में। नहीं तो डिस्ट्रैक्शंस के लिए आपके पास इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और मैथमेटिक्स के बहुत सारे क्वेश्चंस करने के लिए हैं। तो I hope आप लोग सभी कोई सभी चीज़ों को समझ गए होंगे। किसी भी तरह का डाउट्स रह गया है तो आप लोग चैट सेक्शंस में, कमेंट सेक्शंस में लिख करके पूछ सकते हैं। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।